दोस्तों मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होते हैं Neet में, Category Wise बात करेंगे। और क्या किसी भी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स को क्रॉस करना ज़रूरी होता है? तो इस तरह के बहुत सारे डाउट हैं जो कैंडिडेट्स मुझसे पूछ रहे हैं कि neet 2020 के एग्ज़ाम में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्या हो सकता है, बढ़ेगा, घटेगा या फिर सेम रहेगा 2019 जैसा। पूरा डिटेल में बात करेंगे, एक एक चीज़ एक्सप्लेन करूंगा आपको, जिससे कि आपको डाउट ना रहे, क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाने ज़रूरी होंगे, वरना आपका एडमिशन नहीं होगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे मैक्सिमम कैंडिडेट्स को बेनिफिट मिल सके। दोस्तों अगर मैं बात करूं ईयर 2018 से लेके 2019 तक जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहा वो धीरे-धीरे बढ़ता गया। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जैसा कि यहाँ आप देख रहे होंगे बहुत कम होता है, उसके बावजूद भी 7 से 8 लाख कैंडिडेट्स हर साल मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी नहीं पाते। उसका मेन रीज़न जो होता है वो होता है क्योंकि Neet का एग्ज़ाम जो है वो नेगेटिव मार्किंग होती है, इसकी वजह से वो नेगेटिव मार्किंग विक्टिम होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस गलत कर देते हैं। मेन रीज़न यही होता है क्योंकि जो भी क्वेश्चन पेपर नेगेटिव मार्किंग का होता है उसमें आपको एक्यूरेसी का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स होता है वो परसेंटाइल पे डिपेंड करता है कि सपोज़ करिए जनरल का फिफ्टियथ परसेंटाइल, OBC, SC ST का, इसी तरह फिजिकली हैंडीकैप्ड का, ये परसेंटाइल डिसाइड करता है कि कितने स्कोर पे आपका कट ऑफ जाएगा। तो इस तरह से अगर मैं neet 2020 की बात करूं तो neet 2020 का जो ट्रेंड है वो यही कह रहा है कि यहाँ पे कट ऑफ आपका कम किया जा सकता है, क्योंकि पेंडेमिक की सिचुएशन थी और बहुत सारे कैंडिडेट्स इस कंडीशन को फेस किए हैं। तो क्योंकि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको लाने ज़रूरी होते हैं किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के, चाहे MBBS की आप प्राइवेट सीटें ही क्यों ना लें, या फिर BDS लें, आयुष लें, या फिर AIPBT, कोई भी इंस्टीट्यूट अगर लेते हैं तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको लाने ज़रूरी होते हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि केवल Neet का एग्ज़ाम दे दिया और एडमिशन हो जाएगा तो ये ऐसा नहीं होता है। कम से कम आपको Neet को पास करना ज़रूरी होता है किसी भी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने के लिए। वो पहले था कि, कि केवल Neet एग्ज़ाम में आप अपीयर हो जाइए तो आपको सीटें मिल जाएंगी, ऐसा नहीं है। Neet को qualify करना मैंडेटरी है। तो अप्रॉक्स इतना मार्क्स आपको लाना पड़ सकता है इस बार, और किसी भी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने के लिए ज़रूरी होगा। It's all. Thanks, bye and take care.